हेलो एवरीवन, मैं राजेश भंडारी आप सबका स्वागत करता हूं अपने चैनल electrical adda में। आज जो है हम नेक्स्ट वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो में हम किरचॉफ के नियम पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहला नियम जो है प्रथम नियम, जिसे हम संधि का नियम भी कहते हैं, ठीक है। तो इस नियम में क्या है, बहुत सिंपल नियम है आपका कि किसी संधि, ठीक है, संधि में, संधि मतलब जहां पे आपकी तीन या तीन से ज्यादा क्या होंगी, शाखाएं जुड़ रहे होंगी, या आप सब ऐसे जो ऐसे बोल सकते हैं तारे जुड़ रहे होंगे, ठीक है, वायर्स, ठीक है, या शाखाएं बोल सकते हैं इसको, तीन या तीन से ज्यादा जिस बिंदु पे मिलती है उसको हम संधि कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका संधि है, ठीक है। तो किसी संधि पर आने वाली धारा जो होती है जाने वाली धारा के बराबर होती है। अगर मान लो इस संधि पे एक फाइव एम्पियर की करंट यहां से आ रही है, टू एम्पियर की करंट यहां से आ रही है, तो यहां से कितनी एम्पियर की करंट जाएगी, सेवन एम्पियर की करंट। बहुत सिंपल है, ठीक है, इतना तो आपको पता ही होगा। तो ये क्या है, आने वाली धारा बराबर जाने वाली धारा, या हम ऐसे बोल सकते हैं इस संधि पे जो धाराओं का बीजीय योग होगा वो शून्य होगा। कैसे बीजीय योग शून्य कैसे हो जाएगा, फाइव, अगर हम आने वाली को प्लस ले, प्लस फाइव प्लस टू, और जाने वाली को माइनस ले तो माइनस सेवन, तो ये कितना हो जाएगा टोटल, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यही इसकी डेफिनेशन है, किसी वैद्युत परिपथ में किसी भी संधि पर मिलने वाली धाराओं का बीजीय योग क्या होता है, शून्य होता है, ठीक है। तो इसे संधि का नियम भी कहते हैं आप, ठीक। तो बहुत सिंपल है, ये आपको याद रखना है संधि। और संधि क्या होता है, जहां पे तीन या तीन से ज्यादा क्या होती है शाखाएं आपके पास मिलती है, या तार बोल लो या वायर बोल लो, जो भी आपको बोलना है, ठीक है। आपने कभी सर्किट में इस तरीके से भी देखा होगा, रेजिस्टेंस होते हैं, ठीक है, फिर एक रेजिस्टेंस इस तरीके से, फिर एक रेजिस्टेंस इस तरह से। मान लो यहाँ से करंट आ रही है तो जितनी करंट आएगी उतनी करंट यहाँ से जाएगी। अगर मान लो फाइव एम्पियर जा रही है, आ रही है, तो इस संधि से यानी जंक्शन से फाइव एम्पियर ही करंट जाएगी, या तो टू यहाँ जाएगी या थ्री यहाँ, इस तरीके से मतलब डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। तो आने वाली धाराएं बराबर जाने वाली धारा है, ये बोल सकते हो, या ऐसे बोल सकते हो संधि पर मिलने वाली धाराओं का बीजीय योग क्या होता है, शून्य होता है, ठीक है। तो ये आपका प्रथम नियम है।